सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि एक और धक्का आज सब बहनों को लगेगा। उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों, आप सबके खातों में जो अंडर प्रोसेस में पैसा लगा था, उनमें मानदेय और अतिरिक्त मानदेय पीएलआई वाला पैसा, उसमें से कुछ तो फेल्ड पहले ही हो चुके। अब जिन बहनों के 4500 लगे थे वो पैसे भी आज फेल्ड हो चुके, जिसके बारे में आप देख रहे हैं मैसेज भी ऑल इंडिया पर आया कि आज सुबह देखा तो उमंग ऐप में पैंतालीस सौ रुपये का भी जो स्टेटस था वो भी फेल्ड दिखा रहा है। हरदोई उत्तर प्रदेश से ये आते हैं और इनके अलावा सुमन बहन आती हैं। इन्होंने व्हाट्सएप से ऑल इंडिया को अवगत कराया और जिसमें उन्होंने भी दिखाया है कि ये जो पैंतालीस सौ रुपया है ये भी फेल्ड हो गया और ये पैसा कल तेरह सितंबर को फेल्ड हो गया है। और इसमें आप देख सकते हैं डेट वेट सब शो कर रही हैं। माह अगस्त का मानदेय पूरी तरह फेल्ड हो गया। तो ऐसे में बहनों आप सबने देखा, अभी दो दिन तीन दिन पहले ही मैंने बताया था जिसमें पंद्रह सौ रुपये अतिरिक्त मानदेय राज्य सरकार के, पाँच सौ रुपये और एक हज़ार रुपये जो कि पीएलआई स्वरूप, ये सब पैसे फेल्ड हो गए थे। और जिन बहनों के कुछ के ही लगे थे पैंतालीस सौ, वो पैसे भी आज फेल्ड हो गए, यानी कल तेरह को फेल्ड हो गए। आज आप सबको जानकारी दी जा रही है। तो आप सब बहनों को एक ये बहुत बड़ा धक्का उत्तर प्रदेश में विभाग से इस समय लगा है। बहनें अपने मानदेय को लेकर के लंबे समय से इंतजार में थीं कि पैसा लगा है तो जल्द आ जाएगा। अब ऐसे में उनको पैसा देखने को नहीं मिला। त्योहार निपट जो है निकल गया रक्षाबंधन का, तब भी ना मिला, और अब इतना पंद्रह दिन समय भी बीत गया और अब भी ना मिला। अब ऐसे में आप सब भाई बहन बताओ कि ऐसे में क्या किया जाए। मेरा विभाग से ये कहना है कि जितनी जल्दी संभव हो सके पैसों को दोबारा खातों में लगाया जाए और उनको सक्सेस किए जाएं। इस तरह से नहीं कि कभी लगता है फिर फेल्ड हो जाता है फिर आता ही नहीं है। सुमन बहन है, मध्य प्रदेश के भिंड जनपद से आती हैं और आपको बता दें उनके वहां अगस्त महीने का पैसा तेरह हजार रुपया जो कि एमपी में मिलते हैं, भिंड जिले में भी आ गया है और इनका बारह सितंबर को पैसा आया, यानी परसों भिंड जिले में मध्य प्रदेश में पैसा पहुंचा है। तेरह हजार पूरे रुपए। जिला इनका है भिंड और लहर परियोजना पड़ती है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं बारह सितंबर डेट भी दिखाई दे रही। तो बड़ा दुख होता है ये कहते हुए कि एक तो पैसा भी उत्तर प्रदेश में बहुत कम, ऊपर से जो है यहाँ पर समय पर आता भी नहीं। ऐसे ही बिहार का आलम है, वहाँ भी पैसा कम और पैसा वहाँ भी समय से नहीं आता। वहाँ तो चार चार महीने बीत चुके हैं और पैसा अभी भी बहनों का नहीं पहुंचा। विभाग इतनी लापरवाही बरत रहा और हमारे बिहार में जो भाई बहन हैं वो इसको लेकर के भी थोड़ा खामोश बैठे हैं, विभाग से वार्तालाप करना शायद उनको ठीक नहीं लगता, या लेटर नहीं भेज रहे, या अपने स्तर से कोई प्रदर्शन टाइप का देखने को नहीं मिलता जिससे वो विभाग को नींद में जो विभाग सो रहा है उसको जगा सकें, ताकि बहनें जो मेहनत कर रही हैं चार पाँच महीने से उस मेहनत का मेहनताने का भुगतान हो सके। सबाना बहन है बिजनौर से और उन्होंने बिजनौर से एक जानकारी कल भेजी है तेरह सितंबर को। पंद्रह सौ रुपये उन्होंने कहा है कल तेरह सितंबर को उनके वहां बिजनौर में आए हैं। अब देखिएगा उत्तर प्रदेश के बिजनौर जनपद में, लेकिन ये पैसा उन्होंने कहा है मेरी गतिविधि के हैं। अब जो भी बहनें एक्टिविटी मनाती हैं उसके पैसे उन्होंने कहा। इसमें लिखा भी है नीचे कि C P S M S non D B T, इस तरह से लिख करके आया है। कुछ दिन पहले कुछ बहनों ने और कहा था, लखनऊ से तीन बहनें थीं, उन्होंने भी अवगत कराया था कि पंद्रह सौ रुपया उनके वहां पर भी आए, तो उनका भी ऐसे ही था। तो हो सकता है गतिविधियों वाले पैसे पंद्रह पंद्रह सौ बहनों आप लोगों के भेजे जा रहे हैं, वही हैं जो कुछ जनपदों में लखनऊ में आए और अब ये यहाँ पर मुझे दिखाई दिए हैं बिजनौर में, और हो सकता है बाकी जनपदों में भी शीघ्र अतिशीघ्र देखने को मिलें या टाइम भी लग सकता है जैसा उस ज़िले में जब लगाया जाए। जानकारी आएगी तो हम अवगत करा देंगे। बाकी बहनों बहुत ही दुख है इस बारे में कि ऐसा सब कुछ हो रहा है और हमारी बहनों को बहुत दिक्कतें हो रही हैं। पंद्रह दिन हो चुके हैं, मानदेय का कहीं नामो निशान नहीं है। वहीं कुछ राज्य ऐसे भी हैं जहां चार चार पाँच पाँच महीने से पैसा नहीं है। सोचो उन बहनों को कैसा लगता होगा जब वो ड्यूटी पर जाती होंगी कि ड्यूटी रोज उनको करनी है लेकिन पैसा पिछले चार पाँच महीने से नहीं मिला। अब आप समझ सकते हैं ये काफ़ी दुखदाई चीज़ें हैं। मुनेश बहन हापुड़ से हैं, आप देख सकते हैं किस तरीके से बहनें जो है मेहनत करती हैं। उन्होंने कहा है हापुड़ मंडी में इंस्टा जो है स्टॉल लगाया है आंगनबाड़ी बहनों ने, तो देख लीजिएगा यहाँ पर बहनें हमारी इतना मेहनत करती हैं। जो मंडी है, मंडी तो आप जानते ही हैं जहाँ पर गल्ला अनाज सब बिकता है, बाजार लगती है उस तरह से। तो आप देख रहे हैं ये छावनी बनी है, जिसको आप अगर ढंग से देखें तो आपको ये ऊपर छावनी दिखाई देगी। वहीं पर बहनें क्या कर रही हैं, अपना इस जो है स्टॉल लगाए हैं, सब्जी वाला सुपोषण वाला कार्यक्रम मना रही हैं। अब आप सोचो कितना मेहनत है। इधर रेखा बहन है गौतम बुद्ध नगर से आती हैं, जिन्होंने भी बताया कि भैया जी गौतम बुद्ध नगर में सभी आंगनबाड़ी बहनों ने रैली निकाली है। आप देखिएगा साइकिल रैली बहनों ने निकाली है और यहाँ पर कुछ बहनों ने अपने साइकिल पर पोस्टर भी लटकाए हैं और रैली वो निकाल रही हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये काम जो बहनें कर रही हैं वो कितना मेहनत भरा है और फिर भी उनका मेहनत का पैसा विभाग उनको समय पर पे नहीं करता। आगे देख रहे हैं यहाँ पर कुछ बातें और भी हम आपको बता देते हैं। बाकी विभाग से विनती है मानदेय जितनी जल्दी संभव हो खातों में भेजना सुनिश्चित करें, बहनों को बहुत समस्याएं हो रही हैं। इधर आप देख रहे हैं यहाँ पर एक बहन ने लिखा है, भैया जी मैं मैंने जो है इनका टीएचआर भरा फिर भी जीरो डेज बता रहा है। यानी टीएचआर में उनका कहना है एक दिक्कत चल रही है पोषण ट्रैकर में, जब वो टीएचआर भर रही हैं और उसके बाद यहाँ पर जीरो डेज ही दिख रहा। तो भाई ठीक से भरो, मैंने भरा था तो भर गया। आप देखो टीएचआर वाले पहले गोले पर टच करेंगी, उसके बाद यहाँ पर खुल के आ जाएगा सात दिन, पंद्रह दिन और तीस दिन, तीस नहीं पच्चीस दिन, इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे, सात दिन, पंद्रह दिन और पच्चीस दिन। उसके बाद पच्चीस दिन वाले गोले पर टच कर लेना बस। उसके बाद फिर नीचे सबसे लास्ट में दिया होगा सबमिट वाला, उसको सबमिट करना, देखना शायद हो जाएगा। फिर भी नहीं होता तो समझ जाना कि ऊपर से कोई गड़बड़ी होगी। सुमन बहन है, आजमगढ़ से आती हैं, आइए देखते हैं इन्होंने क्या लिखा। बहन ने कहा है कि सुधांशु भैया नमस्ते, भैया जी मैं कोयलसा ब्लॉक जिला आजमगढ़ से हूँ। हमारे कोयलसा ब्लॉक में जून माह से अभी तक राशन नहीं मिला। बाकी अहरौला ब्लॉक, अतरौलिया ब्लॉक में राशन अगस्त माह से सितंबर तक दो बार राशन मिल गया। क्या कोयलसा ब्लॉक की जो है सरकार अलग है? तहसील तीनों ब्लॉक की एक ही है, जिला एक ही है, फिर क्यों ऐसा हो रहा? कोटेदार भी राशन देने में जो है हिला हवाली करते हैं, काम पूरा ले रहे हैं। भैया जी इसकी जानकारी करके ऑल इंडिया चैनल पर ज़रूर जानकारी दीजिए। तो देखो हो सकता है रहा ना हो, लेट हो रहा हो, उसका आपका विभाग ही आपको बता पाएगा। बाकी राशन हर महीने सब कहीं पहुंचना ज़रूरी है, पहुंच नहीं रहा है ये एक तरह की आप लापरवाही समझ सकते हो। बाकी राशन समय पर पहुंचे, जब भी लेटर आते हैं, जब भी कोई योजना शुरू होती है तो उसमें ये कड़े शब्दों में चीज़ें लिख दी जाती हैं कब तक क्या हो, लेकिन वो चीज़ें हो नहीं पाती, काफ़ी लेट तक ये सब चलता। तो आपका विभाग वहाँ सुनिश्चित करेगा कि आखिर क्यों, किस वजह से पोषाहार आपके ब्लॉक नहीं आ रहा, ये आपको वही जानकारी दे सकते हैं। हम केवल चैनल से बस इसके बारे में आवाज़ उठा सकते हैं, लोगों तक पहुंचा सकते हैं। बाकी विभाग से संपर्क करना और पूछ लेना। माधुरी बहन है आजमगढ़ से, उन्होंने एक ये आर्टिकल भेजा, देखिए इसमें लिखा है नहीं दिया वोट तो बैंक अकाउंट से कटेंगे तीन सौ पचास रुपये। अब चुनाव आएगा तो ये वाली पोस्ट वायरल होने लग जाएगी। मैं आपको बता दूं ये फर्जी पोस्टें हैं, ये कोई पहली बार नहीं आई है। ये पोस्ट कई साल पहले जब चुनाव पहले हुआ था तब भी ऐसे ही चल रहा था, क्योंकि ऐसी फर्जी चीज़ें हैं। मैं आपको बता दूं कैसे पहचाने, ना ही यहाँ पर किसने ये खबर निकाली उसका नाम, ना ही कहाँ पर ये छपी है, किसी भी अखबार या किसी भी जो है आप न्यूज़ चैनल कह लो, अखबार कह लो, किसी भी तरह से, यानी किसी का नाम नहीं है कि ये किसका है आर्टिकल लेख। तो अब ऐसे में आप देख सकते हो यहाँ पर ये फर्जी चीज़ें हैं, बस बहकावे स्वरूप ऐसा रहता है, लेकिन आप वोट जरूर करें, जिसको आपको अच्छा लगे आप उसको वोट दें। वोट के लिए आप स्वतंत्र हैं, वोट के लिए आपसे कोई नहीं कहेगा कि आप फला को करें या उनको करें। तो उसके लिए आप अपनी समझबूझ के हिसाब से करें जो आपको लगे कि देश के लिए कौन अच्छा है, या आप जो है जो भी आपको, अब देश के लिए ही तो इंसान सोचता है हर एक चीज़ को हर एक पहलू से कि कौन विकास करेगा या कौन क्या करेगा। तो जो आपको समझ में आए, जो आपके लिए अच्छे हों आपके हिसाब से, क्योंकि वोटिंग का अधिकार आपको है। गतिविधि में देखिएगा, जब बहनें पोषण ट्रैकर पर गतिविधि फीड करती हैं तो उनको एक बात ध्यान रखनी है, नीचे गतिविधि वाला भी ऑप्शन होता है, अटेंडेंस लगाती हैं, लेकिन ये काफ़ी बहनें छोड़ देती हैं। इसमें व्यक्तिगत स्वच्छता और पूर्व विद्यालयी शिक्षा, ये दो ऑप्शन मिलते हैं जिनमें इनमें टिक करना होता है। अगर आप इनमें से किसी एक पर ही टिक करके और नीचे फिर वहां पर सबमिट कर देंगे तो एक ही गतिविधि आपकी फीड हो जाएगी और दोबारा आप अगर करना चाहेंगे दूसरी वाली तो फिर वो फीड नहीं होगी। तो ध्यान देना, जब भी गतिविधि फीड करें तो दोनों में टिक कर लेना, व्यक्तिगत स्वच्छता और पूर्व विद्यालयी शिक्षा यानी प्री प्राइमरी एजुकेशन, ये दोनों आप जो है देती हैं, क्योंकि शिक्षा तो देनी है, व्यक्तिगत स्वच्छता भी बच्चों का स्टार्टिंग में देखना होता है तो वो भी देख लेती हैं, तो दोनों में टिक आप कर सकते हैं। आंगनबाड़ी केंद्र दैनिक ट्रैकर में आपको बता दें, यहाँ पर जब आप भर लेंगी तो गतिविधि सबसे नीचे इस तरह से यहाँ पर शो करने लग जाएगा, दो और यहाँ पर बटा दो यानी दो ऑब्लिक दो करके ऐसे लिखा हुआ है। आगे सत्यवती बहन है, झांसी जनपद से आती हैं, आइए देखते हैं उनके द्वारा एक ये फोटो भेजी गई। नीलम बहन है, ये आती हैं बाराबंकी से, काफ़ी बहनें हैं, मिलकर के उन्होंने कार्यक्रम मनाया है। और ये सर्वेश शर्मा बहन है बदायूं से, उन्होंने अपने यहाँ से एक ये फोटो ऑल इंडिया को भेजी है। और ये फिरोजाबाद से हैं, एक बहन आती हैं अनीता बहन, इन्होंने अपने वहाँ पर कार्यक्रम मनाया है, फोटो भेजी। प्रेमा देवी लखीमपुर खीरी से, उन्होंने अपने यहाँ से फोटो भेजी है। और आप यहाँ देख सकते हैं लखीमपुर खीरी में संवाद कार्यक्रम तेरह तारीख को किया गया, तो ब्लॉक बिजुआ पड़ता है, वहीं का ये पूरा मामला है, राज्य मंत्री गई होंगी। साथ ही साथ ये एक फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। आगे दिखाना चाहेंगे, फोटो काफ़ी अच्छी है क्योंकि बहुत ज़्यादा व्यवस्थाएं वहाँ पर की गई हैं। आगे देख सकते हैं प्रेमा देवी बहन लखीमपुर खीरी से, उनके वहाँ से ये फोटो। मधु बहन फतेहपुर से बच्चों को पढ़ा रही, काफ़ी बच्चे इनके वहाँ आते हैं और बहन खूब मेहनत भी करती हैं। सोमती शर्मा है कानपुर नगर से, उन्होंने भी अपने वहाँ पर बताया है कि सीडीपीओ सर सेंटर पर आए थे और चेक करने, और टीएलएम वगैरह सब उन्होंने देखा है। और इसका एक वीडियो हम आप लोगों को चैनल पर अपलोड कर देंगे, सुधांशू पटेल पर कर देंगे, ताकि आप लोग वहां पर देख लें और जान लें किस तरीके से अधिकारी आते हैं तो क्या-क्या देखते हैं, कैसे सब क्या करना होता है। तो आपको जब जितनी ज़्यादा जानकारी होगी, जितना आप जागरूक होंगी, उतना आपको अंदर से जो आपका डर है वो खत्म हो जाएगा। सोनू बहन है फैजाबाद से, उन्होंने अपने यहाँ से फोटो भेजी। और आज के इस वीडियो को दोस्तों यहीं तक रखते हैं।